नमस्कार दोस्तों दोस्तों आप सभी का हमारी YouTube चलेने में स्वागत है जिसका नाम है New World Day दोस्तों आप सभी ने मुझसे कई बार ये पूछा है सवाल किया है कि इस लोको पालेट की जो फोर्म में हम भरें तो इसमें हम जो पास्पोर साइज फोटो यूज में लें उसमें हमें नाम लिखना है डेट लिखनी है या डेट लिखनी है कि क्या लिखना है सर हमें फोटो हमें अपलोड कैसी करनी है और डोकुमेंट्स हमें अपलोड करने है या ने करने तो और दोस्तों साथ ही सथ आपके ये भी सवाल है कि इस सर हम कौन से स्टेट से हम फॉर्म भरें जी हां दोस्तों कि कौन से जोन से हम फॉर्म भरें तो आप सभी की इन सवालों के जवाब मैं इस वीडियो में लेकर के आया हूँ तो आप सभी से रिक्वेस्ट है प्लीज प्लीज हमारे चलन को आप आज ही सब्सक्राइब करें वीडियो के नीचे इस रेट बटन पर जरूर क्लिक करें और घंडे के आइकन को जरूर दवा जिससे हम जो भी वीडियो अफलोड करेंगे जो भी इंफोर्मेशन हम आपको देंगे सबसे पहले वो आप सबसे पहले आपको प्रोवाइट की जाएगे हमारे चलन के माद्देम से और दोस्तो वीडियो पसंद आने पर आप इसे लाइक और शेर जरूर करें प्लीस दोस्तों आगे चलते हैं जानते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे फोटो की तो मैं आपको फोटो का डेमो दिखा देता हूँ यह देख सकते हैं आप आपको सिर्फ फोटो को यह आप देख सकते हैं कि यह आपकी फोटो हो जाएगी और यह यहाँ पर आपका नाम आएगा और जिस तरीक को आपने फोटो की चाहिए, वो फोटो की आपको डेट डालनी है, यहाँ पर आपकी डेट बर्थ नहीं डालनी है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ पूचा गया है आपसे डेट, डेट के बारे में और नाम के बारे में, तो आपको जो पूरा नाम है, वो आपको य आपको सबसे पहले तो यह color photograph होने चाहिए यहाँ पर साफ लिख रखा है कि the color passport side photograph with white light color background आपको ध्यान रखना है कि white color background होना चाहिए सबसे light color में होना चाहिए ठीकि दोस्तों यह important जीज है इसके लिए तो आप सभी के लिए यहाँ पर जवाब है क्योंकि यह official notification का ही है मेरे पास लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको white देनी जिस टेट में आपने फोटो किछा ही है ठीके दोस्तों और यह फोटो होना चाहिए जिसका जो होना चाहिए size वो 100 dpi के अंदर होना चाहिए ठीके दोस्तों the size of photograph should be between 50-40 kb के अंदर होना चाहिए आपका ठीके चाहिए पंदरह से 40 size की बीच में होना चाहिए के भी the color photograph must have been taken on or after one एक बारा 2017 के बाद की फोटोग्राफ होने चाहिए ठीके दोस्तों तो इसका विशेस तोर पर ध्यान रखे कि एक दिसंबर 2012 के बाद की फोटोग्राफ होनी चाहिए आपके पास में जो भी आप फोटो अप्लोड करोगे उसको ध्यान रखना especially ठीके दोस्तों in a professional studio photograph taken using mobile and selfie composed partials may result in rejection आप ध्यान रखिए इस चीज का इस लाइन का बहुत important लाइन है कि आप अपने mobile से किचीवी फोटो यहां पर अपलोड नहीं कर सकते हैं ठीके दोस्तों वह आपकी फोटो रिजेक्ट कर दी जाएगी यहां पर especially लिल्क रखा है ठीके दा फोटो शुट है एव क्लियर फ्रंट व्यू ओफ दा केप यह ध्यान रखना विदाउट केप एंड संग्लासिस आप आपके सर पे टोपी नहीं होनी चाहिए और आपके गॉगल नहीं लगा होना चाहिए बिले कलर का चश्मा बिल्कुल नहीं होना चाहिए ठीके दोस्तों दा फेश शुट ओक्यूपाई एट लिस्ट फिप्टी परसेंट ओफ दा एडिया ओफ दा फोटोग्राफ विद हैं आपके सब्सक्राइब नहीं होना चाहिए ठीके दोस्तों एपके नागाल नागाल जो भी होने चीए अपके सब दिखते होने चीए in case of the in case the candidates wear glasses अगर आप ग्लासे पहनते हो नमबर वाले चश्मे पहनते हो देन दा फोटोग्राफ शुड नाट हैव एनी ग्लेयर ओन ग्लासेज तो आप अगर यहां पर बोल रहा है कि तो आपने जो नमबर के चश्मे पहन रखे हैं उस चश्मे पर आपके कोई भी जमक नही सब्सक्राइब तो आपको ध्यान रखना है कि कंपोटर बेस टेस्ट जो होगा वहां पर भी आपको फोटोग्राफ की जोड़ पर सकती है और डॉकमेंट वेरिफिकेशन में तो यह फोटोग्राफ आपको सभी ही वही यूज में लेनी है यहां पर लिखर का प्लोड होते हैं ठीक है दोस्तों ठीक है आप फोटोग्राफ यूज इन दिस अबिलिटी सेटिफिकेट ठीक है एफ कंडिड़ेट और डवाइस टू कीप एट लिस्ट ट्वेल्ट कोपी आपको बारा फोटो जो है एक ही फास पर साइज के जो आप खिचा रहो उसकी बारा कोपी ह आप समालके रखनी है आपको पूरे process के अंदर copies of the same photographs for further use in as and when required during the requirement process ठीक दोस्तो तो आपको पूरे प्रोसेस में बारा photographs की requirement पर سकती है तो आपको पूरी बारा photo निकल वाके रखनी है वही same की same ठीक दोस्तों तो दोस्तों यह काफी important topic था आप सभी के लिए क्योंकि आप लोगे काफी सवाल थे तो मैंने आपको इस वीडियो के माद़म से सवाल को आपकी लिए clear कर दिया है तो यह photo का आप डेमो देख सकते हैं बिलकुल आपको as it is ऐसी ही एसी ही photo किछवा के रखनी है आपके लिए ठीक अब हम बात करते हैं कि आप किस vacancy के लिए किस stage पे states के लिए आपको आविदन करना है तो मैं सब मेरे experience के एसाब से मैं आप सभी को यही guide करने चाहता हूं कि आप जिस state से हैं कुश्च करें उस state के लिए आप आविदन करें जी और जैसे कि यहाँ पर भी है राओंची में भी पोस्ट जाता है यहा पंद्रास रहा पर भी जाता है चारजार पोस्ट इंहन प्र जाओ करें दो और आप जाए हैं यहां की जगे अगर आप जहां पर है जयसे पोच कि यह आमदाबाद के हैं तो आप एमदाबाद में ही फाइट कीजिए वही आप अप्लाई कीजिए क्योंकि यहां पर जो आपकी कट ओफ होगी वो कम जाएगी क्योंकि यहां ज़्यादा कैंडिडेट्स आ जाएंगी यही सोच करके तो यहां पर कट ओफ बढ़ जाएगी यह चीज़ का विश्यस तूर पे धान रखिए तो आप यह लालच में मत जाएए कि आप के सामने ज़्यादा पोस्ट यहां है तो आप यहां भागें ठीक तो अगर आपकी कट ओफ अगर कम आ रही है तो आप रहे जाओगे ठीक दोस्तों तो आप विश्यस तूर पर धान रखिए इस चीज़ क्या कई बार एसकसर ऐसा ही होता है कि आप जिस स्टेज पे हैं वहाँ पर स्टेट्स पे हैं अपलाई कर रहे हैं वहाँ पर क्या सीटे कम होती है केंडिजेट्स भी कई कम ही आते हैं तो वहाँ पर कुट फोले के चंसेस जादख होते हैं तो आप सभी किया मैंने सोचा की आपको इस वीडियो के मादम से इस बात को भी क्लियर कर दो और एक सबसे बड़ी बात की आप एक पोस्ट के लिए सरफ एक ही बार आवेदन कर सकते हैं, अगर आपने दो फोर्म बढ़ती है तो आपकी रिजेक्ट हो जाएगा एक एप्लिकेशन, आपकी विश्चतर पे ध्यान रखें आप दो फोर्म बढ़ने ही नहीं है, आपको सरफ एक ही फोर्म बढ़ना है, बहुत एनी अटेंप्ट बाय एर गंडेट तो सब्मिट मोर देन वन एप्लिकेशन अगेंस्ट इसके सी एन शेल रिजल्ट इन डिस्क्वालिफिकेशन एंड डेटन मेंट तो यह चीज का भी शेस्टोर पे ध्यान रखें आपके लिए बैस्ट अफ लग और अप्र ध्यान रखें आप फॉर्म पे ही दियान ना रखें आप अपनी तयारी भी साथ साथ करें जाए क्योंकि आपके पास समय नहीं है क्योंकि फर्स्ट स्टेज का एक्जाम आने वाला है मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए स्लेबस और एक्जाम पैटन की अच्छे से किलियर कर आने की पुरी-पुरी कोशिच करते हैं अगर आपने सब्सक्राइब कर रहा है हमारे चलन को तो आपको अप्डेट्स प्राप्त हो जाती है और अगर आप नए हैं तो प्लीज आप आज ही हमारे चलन को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्यू दोस्तों थैंक्यू सो मच ब